हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel LKB study channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं दो चर वाले रैखिक समीकरणों को हल करना, वो भी किस विधि से? प्रतिस्थापन विधि से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमने ये दो क्या लिए हैं? रैखिक समीकरण लिए हैं, दो चर वाली रैखिक समीकरण। इसे हमें हल करना है किस विधि से? प्रतिस्थापन विधि से। तो प्रतिस्थापन विधि से हम हल कैसे करते हैं? हमें सबसे पहले या तो समीकरण एक से हम चर x की वैल्यू को निकालें और उसे किसमें समीकरण दो में लगा दें, या फिर हम समीकरण एक से चर y की वैल्यू को निकालें और उसे काहे में लगाएँ, समीकरण दो में। तो फिर उससे हमारी दोनों चरों की वैल्यू आ जाती है। तो हम सबसे पहले जो भी हमारी दो समीकरण दी होती हैं उसे हम क्या मान लेते हैं, एक को समीकरण एक और एक को समीकरण दो। अब हमें इसमें क्या करना होता है, या तो हम समीकरण एक से y की वैल्यू को निकालें और उसे समीकरण दो में लगा दें, या फिर हम समीकरण जो हमारी पहली है उससे हम क्या निकालें, चार x की वैल्यू, और उसे कहाँ लगा दें, समीकरण दो में। तो हम क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे समीकरण एक से, हम समीकरण एक से क्या कर रहे हैं, हम निकाल रहे हैं y की वैल्यू। तो y ऐसे ही इक्वल टू सेवन भी ऐसे, ये प्लस का x हमारा यहाँ किसका हो जाएगा, माइनस का x। तो जब हमने क्या किया, समीकरण एक से हमने किसकी वैल्यू निकाल ली, y की वैल्यू निकाल ली। क्या आ गई हमारी, y equal to seven minus x. अब इसे हम समीकरण दो में क्या कर देंगे, प्रतिस्थापित कर देंगे। इसे हम क्या मान ले रहे हैं, समीकरण तीन मान ले रहे हैं। तो लिखेंगे हम समीकरण तीन को समीकरण दो में लगाने पर, अब ये हमारे तीन एक्स तो ऐसे ही रहेगा, माइनस भी ऐसे ही रहेगा, इस y की जगह क्या आ जाएगा, seven minus x equal to हमारा ये नाइन ऐसे ही। अब ये थ्री एक्स ऐसे ही, ये plus minus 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 plus equal to क्या हमारा नाइन, थ्री एक्स और एक्स हमारा कितना हो जाएगा फोर एक्स, ये माइनस का सेवन इधर जाके हमारा किसका हो जाएगा प्लस का सेवन। अब ये फोर एक्स इक्वल टू हमारा कितना हो जाएगा नाइन और सेवन सिक्सटीन, फोर से सिक्सटीन कितनी बार में कैंसिल, फोर बार में, एक्स इक्वल टू कितना आ गया फोर। अब ये जो हमारी चर एक्स की वैल्यू आई है इसे हम किसमें लगाएंगे, समीकरण तीन में। तो x equal to four, x बराबर फोर को समीकरण तीन में लगाने पर, समीकरण तीन में लगाने पर, तो y ऐसे ही हमारा सेवन भी ऐसे ही माइनस, इस x की जगह हमारा क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा। तो y equal to seven minus four हमारा कितना होगा थ्री। तो ये जो हमारी दो रैखिक समीकरण दी थी इनके हमारे दो हल आ गए, एक क्या, एक आ गया x इक्वल टू फोर और दूसरा y इक्वल टू थ्री।
Question number second, question number second में हमने फिर से लिए क्या, दो चर वाली दो रैखिक समीकरण, और हमें इसे हल करना है किस विधि से, प्रतिस्थापन विधि से। हल करना बहुत सिंपल है। यहाँ तो हम समीकरण एक से निकालें चर x की वैल्यू और उसे कहाँ लगाएँ, समीकरण दो में लगाएँ, या फिर हम समीकरण एक से निकालें चर y की वैल्यू और उसे कहाँ लगाएँ, समीकरण दो में, या फिर हम या फिर हम समीकरण दो से निकालें x की वैल्यू उसे कहाँ लगाएँ, समीकरण वन में। या हम समीकरण दो से क्या निकालें, चर y की वैल्यू उसे हम कहाँ लगाएँ, समीकरण एक में। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे हल करना। सबसे पहले हमें क्या करना होगा, जो हमें दो रैखिक समीकरण दिए होंगे उसे हम एक को समीकरण एक मान लेंगे और एक को समीकरण दो मान लेंगे। अब हमें इसमें क्या करना है, हम लिखेंगे अब इसमें समीकरण एक से, समीकरण एक से। अब हम क्या कर रहे हैं, समीकरण एक से मैं निकाल रहा हूँ x की वैल्यू को, तो x तो ऐसे ही रहेगा, इक्वल टू फोर्टीन भी ऐसे ही रहेगा। ये ये प्लस का y इधर आगे किसका हो जाएगा, माइनस का। तो x इक्वल टू हमारा क्या आ गया, फोर्टीन माइनस वाई। इसे हम क्या मान ले रहे हैं, समीकरण तीन। अब ये जो हमारी x की वैल्यू आई है इसे हम क्या कर देंगे, समीकरण दो में प्रतिस्थापित कर प्रतिस्थापित कर देंगे। तो हम लिखेंगे समीकरण तीन को समीकरण दो में लगाने पर, समीकरण तीन को समीकरण दो में लगाने पर, तो इस x की जगह हमारे क्या आ जाएगा, फोर्टीन माइनस वाई, और ये हमारा माइनस वाई ऐसे इक्वल टू क्या हमारा फोर है। अब ये फोर्टीन ऐसे ही माइनस वाई माइनस वाई हमारा कितना होगा, minus two y equal to हमारा फोर ऐसे ही। अब ये माइनस टू वाई ऐसे ही इक्वल टू फोर भी ऐसे ही, ये प्लस का फोर्टीन इधर आया किसका हो जाएगा, माइनस का फोर्टीन। ये माइनस का टू वाई इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस का टेन। ये माइनस का माइनस कैंसिल, टू से टेन कितनी बार कैंसिल, फाइव बार में। तो चर वाई की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव आ गई। इसे हम कहाँ लगाएंगे अब, समीकरण तीन में। तो y बराबर फाइव को समीकरण तीन में लगाने पर, तो ये x तो हमारा ऐसे ही रहेगा, ये जो दिया है इक्वल टू फोर्टीन भी ऐसे ही, इस y की जगह हमारा क्या आ जाएगा, five. x equal to fourteen minus five हमारा क्या होगा, नाइन होगा। तो ये जो हमारे दो चर वाले दो रैखिक समीकरण दिए थे, इनके हल क्या हुए हमारे, एक तो y इक्वल टू फाइव, दूसरा x equal to nine. Question number three, question number three में हमें फिर से दो चर वाली दो रैखिक समीकरण दिए और हमें इन्हें क्या करना है, हल करना है। किस विधि से, प्रतिस्थापन विधि से। तो प्रतिस्थापन विधि से हमें हल का हल कैसे करना है, सबसे पहले जो दो हमें समीकरण दिए उसे हम क्या मान लेंगे, समीकरण एक व समीकरण दो। फिर किन्हीं भी इन दोनों समीकरणों से या तो हम चर x की वैल्यू निकालें और उसे समीकरण दूसरी में रख दें, या हम y की वैल्यू निकालें और उसे दूसरी समीकरण में रख दें। तो अब हम यहाँ लिखेंगे समीकरण दो से, पिछले दो दो क्वेश्चनों में हमने क्या किया, समीकरण एक से निकाली थी चर x की वैल्यू और उसे समीकरण दो में लगाया, या फिर हमने निकाली थी चर y की वैल्यू और उसे समीकरण दो में लगाया। अब हम इस क्वेश्चन में क्या करके देखेंगे, समीकरण दो से चर x की वैल्यू निकालेंगे और उसे कहाँ लगाएंगे, समीकरण एक में। तो हम लिखेंगे समीकरण दो से, और हम समीकरण दो से किसकी वैल्यू निकालेंगे, x की वैल्यू। तो x तो ऐसे ही रहेगा, इक्वल टू थ्री भी ऐसे ही रहेगा, ये प्लस का टू वाई इधर आके किसका हो जाएगा, माइनस का। इसे हम क्या मान लेंगे, थ्री, समीकरण थ्री। अब इस जो समीकरण थ्री की वैल्यू को हम किस में लगाएंगे, समीकरण एक में। तो हम लिखेंगे समीकरण थ्री को समीकरण एक में लगाने पर, अब तो सेवन ऐसे ही, इस x की जगह हमारा क्या आ जाएगा, three minus two y plus five y ऐसे ही हमारा इक्वल टू टू भी ऐसे ही। अब सेवन के अंदर क्या होगी, मल्टीप्लाई, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सेवन टू ज़ा fourteen y plus five y ऐसे इक्वल टू का टू भी ऐसे ही। ये ट्वेंटी वन ऐसे ही माइनस का फोर्टीन वाई माइनस के फाइव वाई, ये हमारा कितना हो जाएगा, माइनस के नाइन वाई इक्वल टू क्या हमारा टू। ये माइनस नाइन वाई ऐसे ही इक्वल टू टू ऐसे ही, ये प्लस का ट्वेंटी वन इधर आ गया हमारा माइनस का ट्वेंटी वन, तो माइनस के नाइन वाई इक्वल टू यहाँ हमारे क्या बचा, माइनस का नाइनटीन बचा। अब ये माइनस से माइनस हमारा कैंसिल, तो y इक्वल टू यहाँ से हमारा कितना आ गया, y इक्वल टू हमारे यहाँ से आ गया, y की वैल्यू हमारी कितनी आ गई यहाँ से नाइनटीन अपॉन नाइन। अब इस ये जो y की वैल्यू है इसे हम हम कहाँ लगाएंगे, समीकरण तीन में, फिर हमें वहाँ से किसकी वैल्यू मिल जाएगी, x की। तो y equal to nineteen upon nine को समीकरण तीन में लगाने पर, अब x तो ऐसे ही इक्वल टू थ्री भी ऐसे ही माइनस टू ऐसे ही इंटू इस y की जगह क्या आ जाएगा हमारा नाइनटीन अपॉन नाइन। अब ये x ऐसे equal to three minus nineteen two से कितना हो जाएगा थर्टी एट अपॉन नाइन। अब इस थ्री के अपॉन में क्या लेट करेंगे वन, और इसका क्या लेंगे एक और नौ का लासा, एक और नौ का लासा कितना आएगा नौ, एक से नौ में भाग देंगे कितनी बार में जाएगी नौ बार में, नौ की तीन से जब होगी गुणा तो सत्ताईस, नौ में नौ में एक बार में भाग जाएगी और इससे जब होगी तो अड़तीस से एक की क्या हो जाएगा अड़तीस ही हो जाएगा। अब x इक्वल टू, अब अड़तीस में से हमें सत्ताईस क्या करना है माइनस करना है, तो हमारे कितना बचेगा ग्यारह बचेगा, वो किसका माइनस का। तो तो ये जो हमारे दो चर वाले दो रैखिक समीकरण दिए थे इनके दो हल क्या हुए, एक तो y की वैल्यू कितनी आ गई नाइनटीन अपॉन नाइन, दूसरी x की value minus eleven upon nine.